ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल 15 जुलाई 2022 शुक्रवार का दिन है स्रावन महा के क प्रुष्णपक्ष की दुटियाती थी है स्रवन नामक नक्षत्र होगा तथा मकर राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिशा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा कोई भी शूबिया मांगली कारिकरम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्ड़े आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथ्वा के लेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की मिथुन राशी में वही चंद्रमा मकर राशी में मंगल ग्रह मेस राशी में बुद्ध ग्रह मिथुन राशी में देव गुरुब रहसपती जो की मीन राशी में शुक्र ग्रह केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार वरशब कर ककन्या वरश्चिक एवं मकर ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशा ले लेने वाली है करिक्षितर में इनको उन्नती और प्रगती के उत्तम आउसर प्राप्त हो सकते है इसके अलावा जो भी काम किया जाएगा उसमें भी इनको अच्छा फायदा होने का उत्तम दिन रहेगा अब हम आपको मेश से ले करके मीन सबी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंतर तक जरू देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में ब्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक दृष्टी से दिन उपलब्धी कारक है धनलाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोत भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में मसूर की डाल का दान क इसे भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की अगर कहीं पूंजी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो होथी फाइदेमन साबित होगा आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान केंद्रित रखे विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिणाम हासिल होगे और उपाई के रूप में भागवान शंकर जी के मं इश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक द्रश्टिकों रखना आपको बहतरिन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन नई भूमी नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहु भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं सकारत्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे अगर प्रापर्टि या किसी अन् भरवत्मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से रुक किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैडा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी बरतना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदिया भोजन के बाद खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई स लोग बना रही है अब अपने अंदर अद्भूत उर्जा वा आत्मिश्वास महसूस करेंगे तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा अपने मन मताबिक कारी करने से आपको रहात मिलेगी किसी किसी समय भाउकता और आलस्सी की वजह से बंते-बंते कामों में रुकावट आ अपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे दूसरों की समस्याववकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूमी का रहेगी आपके पहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपक घर की सुकसुधाओं संबंदी कारियों में आपका समय वितीत होगा कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं आपको मन सम्मान को भी बचा कर रखने की आउशत्ता होगी और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रं का समाधान किसी के मध्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिलाकर के समय खुश्णुमा रहेगा रिश्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज सावधानी बरतना चाहिए किसी भी काम में रिश्क न लेना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी का डान किसी भी गरीव या जरवत्मन यक्ति को करेंगे तो आपका डेन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की धार्मिक वा अध्यात्मिक शेत्र में आपको फाइदा होगा आपका रुजान वहाँ पर जादा रहेगा आपको मनसिक वा शारीरी रूप से स्वस्थ भी महसूस करेंगे कोई महत्यपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसन रहेगा कुछ समय से आपने जो लक्ष निरधारित किया हुआ है आज उसे पूरे भागशाली अंक छे होगा भागशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुमब राशी की आज आपको महत्युपूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्युपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाप के सांथ साथ नए घर की सुब सूचना भी ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रूची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास कर अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्रात्मिक्ता देना चाहिए आपको अबश्य ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का साथ आपके लिए बहुत ज़्यादा उपलद्धी कारक रहेगा और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के ब के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश कर लीजिए आपको और आपके साधर धन्यवाद